दोस्तों नमस्कार, मैं Harsahay Chopra आपका हमारे YouTube channel Chopra education में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों 16 मई 2020 को NTA director Shri vineet joshi ने कैरियर 360 को इंटरव्यू दिया था। उसमें कहा था कि neet 2020 व जेईई मेन के जो exam centre बढ़ाए जाएंगे उनकी लिस्ट एक वीक के अंदर जारी कर दी जाएगी। neet 2020 व जेईई मेन की एग्जाम देने वाले स्टूडेंट के लिए खुशी की बात है कि exam centre इंक्रीज होने से स्टूडेंट अपने नज़दीक exam centre पर एग्जाम दे सकेंगे। एचआरडी मिनिस्टर ने पहले ही exam centre डबल करने व neet 2020 की एग्जाम 26 जुलाई को अनाउंस कर दी है। NTA Director ने neet 2020 की एग्जाम को लेकर और भी बातें कही हैं, जिसमें यह प्रतीत होता है कि nta exam कंडक्ट करवाने की पूरी तैयारी में है और ये 26 जुलाई को ही होगी। तो आइए देखते हैं क्या कहा nta Director ने neet 2020 की एग्जाम के बारे में। ये जो आप एनडीटीवी का न्यूज़ आर्टिकल देख रहे हैं, इसमें लिखा है कि NTA Director general vineet joshi ने कैरियर 360 को एक इंटरव्यू में कहा है कि हम सभी संस्थाओं के साथ बात कर रहे हैं और examination centre की एक्सटेंडेड लिस्ट एक सप्ताह के अंदर अनाउंस कर देंगे। neet 2020 के बारे में उन्होंने कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स को फॉलो करने के लिए nta को रूम्स और सेंटर डबल करने की आवश्यकता है। इसको संभव बनाने के लिए nta इंस्टीट्यूशन के साथ कांटेक्ट कर रहा है। कोरोना वायरस के प्रकोप की वजह से neet 2020 के एप्लीकेशन फॉर्म के करेक्शन विंडो को कई बार ओपन करना पड़ा और कई बार क्लोज करना पड़ा। श्री जोशी ने यह भी कहा कि nta स्टूडेंट की सिक्योरिटी सुनिश्चित करेगा और आवश्यक सावधानियों का पालन करेगा ताकि छात्र बिना किसी चिंता और भय के परीक्षा में सम्मिलित हो सके। श्री जोशी ने कहा है कि मैं छात्रों को सलाह देना चाहता हूं कि एग्जाम हॉल के अंदर सुरक्षा के बारे में चिंता न करें, हम सब बातों का ध्यान रखेंगे। स्टूडेंट को केवल स्टडी पर ही ध्यान देना चाहिए। परीक्षा दिशा निर्देशों को देते हुए श्री जोशी ने कहा कि nta ने कुछ सावधानियां बरतेगा इसमें, जैसे छात्रों का प्रवेश समय अलग-अलग होगा, यानी कि स्टूडेंट का एंट्री टाइम अलग होगा, किसी का 10 मिनट पहले, किसी का 10 मिनट बाद, इस प्रकार से होगा ये exam centre, ताकि exam centre पर भीड़ ना हो सके, इससे बचने के लिए यह निर्णय लिया गया है। श्री जोशी ने स्टूडेंट के पेरेंट्स से कहा है कि आवश्यक न हो तो अपने बच्चों के साथ exam centre पर न जाएं। परीक्षा से पहले और उसके दौरान उचित सामाजिक दूरी का पालन किया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो का सारांश यही निकलता है कि एक वीक के अंदर जो exam centre इंक्रीज होंगे उनकी लिस्ट पब्लिश हो जाएगी।
और फिर आप अपने नज़दीक exam centre चूज कर सकते हैं। और nta Director के इंटरव्यू के मुताबिक nta exam कंडक्ट करवाने की पूरी तैयारी में है। Exam से पहले काफ़ी प्रिपरेशन करनी होती है, जैसे बाकी सारी एग्ज़ाम अथॉरिटी से संपर्क करना, exam centre उस डेट के लिए सेट करना इत्यादि। इन सबको देखते हुए ये क्लियर है कि Exam 26 जुलाई 2020 को अवश्य ही होगी। इसके बारे में जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।